हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। रिसेंटली India Army के द्वारा एक अनाउंसमेंट किया गया जहां पे ये बताया गया कि अगले साल तक भारत 90 से लेकर 95% जो एम्यूनेशन है उसके इंपोर्ट को कंप्लीट तरीके से बंद कर देगा। मतलब जो हमारा डिपेंडेंसी होने वाला है वो हमारे लोकल मैन्युफैक्चरर के ऊपर होने वाला है। ये बात अपने आप में बहुत बड़ा हो जाता है क्योंकि किसी भी देश का पॉलिसी तब तक इंडिपेंडेंट नहीं हो सकता है जब तक वो एक्सपोर्ट अधिक ना करे और इंपोर्ट कम ना करे। और उसके बाद खास करके अगर उसके डिफेंस किसी और देश के ऊपर डिपेंडेंट रहेगा तो वो देश कभी भी खुल के कोई काम नहीं कर पाएगा। इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस मामले के बारे में हमारे पास अधिक क्या जानकारी है। मगर आगे बढ़ूं इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। जिस तरीके से अभी हमारे आसपास ग्लोबल टेंशन बढ़ा है, चाहे हम मिडिल ईस्ट की बात कर ले, चाहे रशिया यूक्रेन की बात कर ले, या बहुत हद तक चाइना और यूएस की बात करें, अगर हम सिर्फ चाइना का एग्जाम्पल कोट करते हैं और अगर हम चाइना का इकोनॉमिक पॉलिसी को अगर हम देखेंगे तो एक चीज तो हम कह सकते हैं कि मोर और लेस दुनिया का शायद ही कोई हिस्सा ऐसा होगा जहां पे चाइनीज मैन्युफैक्चर्ड गुड्स ना पहुंचते हों। अगर हम बात करें स्पेसिफिकली यूएस और चाइना का, तो इनके बीच में जो बायलैटरल ट्रेड है वो लगभग लगभग 600 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का ट्रेड होता है, जो कि अपने आप में एक बहुत ही बड़ा रकम हो जाता है। इसलिए भी चाइना के पास ये क्षमता है कि वो यूएस को डायरेक्टली चैलेंज कर सकता है और यूएस शायद ही कभी ये सोचेगा कि वो चाइना के साथ डायरेक्टली वॉर में आए। इसीलिए भी हमारे लिए as, as an country India हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हमारा डिफेंस अधिक से अधिक हमारे हाथों में रहे और हम किसी भी देश के ऊपर डिपेंडेंट ना रहें। भारत प्राइमरीली तीन देशों से अपने डिफेंस इक्विपमेंट को इंपोर्ट करता है। सबसे पहला है रशिया, दूसरा है यूएस, तीसरा है फ्रांस, उसके बाद कुछ चौथे नंबर पे आता है इसराइल। अगर बात किया जाए रशिया का तो लगभग कुछ 80 से लेकर 85% जो हमारा डिपेंडेंसी है डिफेंस में वो रशिया के ऊपर है। अब आप सोच के देखिए कि अगर कल को किसी भी तरीके से भारत और चाइना के बीच में वॉर होता है और इनकेस अगर हमारे पास वेपन्स का शॉर्टेज हो जाता है और अगर रशिया सिर्फ 6 या 7 दिनों के लिए अगर वो वेपन भेजने से रोक देता है या मना कर देता है या डिले कर देता है तो चांसेस काफी बढ़ जाता है कि हम उस वॉर को हार जाएं। हालांकि एक बात और भी मैं ऐड करना चाहता हूं कि बीते लगभग 10 सालों में भारत अपने डिफेंस इंपोर्ट को अलग-अलग देशों में डाइवर्सिफाई किया है। कहने का मतलब है, एक तो हम Make In India इनिशिएटिव में काफी फोकस किए हैं, दूसरा रशिया के ऊपर जो डिपेंडेंसी है उसको कम किए हैं। लेकिन हम इस चीज से भी इनकार नहीं कर सकते हैं कि अभी भी जो हमारा डिफेंस है वो बहुत हद तक फॉरेन कंट्रीज के ऊपर डिपेंडेंट है। India Army के प्रोक्योरमेंट डिवीजन के chief major general V K Sharma ji की तरफ से एक अनाउंसमेंट किया जाता है जहां पे वो ये कहते हैं कि साल 2025-26 में भारत कंप्लीट तरीके से जो इंपोर्ट है उसको कम कर देगा या ऑलमोस्ट खत्म कर देगा। एक बात का मैं ध्यान दिलाना चाहता हूं आप लोगों को कि दुनिया में कोई भी ऐसा देश नहीं है जो 100% इंडिपेंडेंट हो या कोई भी ऐसा सेक्टर या फील्ड नहीं है जहां पे आप 100% इंडिपेंडेंट हो सकते हैं। लेकिन फिर भी जो इंटेंशन होता है वो इंटेंशन यही होना चाहिए कि हम अधिक से अधिक इंडिपेंडेंट हों और जितने जो कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट है उसको हम देश में ही उसके ऊपर हम काम करें। उसके बाद अगर बात किया जाए डिफेंस के बारे में तो डिफेंस में क्या होता है कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट में खूब सारे पैसे लगते हैं, तो चांसेस काफी हाई होता है कि इनिशियल के 10 साल या 15 साल या मे बी 20 सालों तक आपको कोई सक्सेस ना मिले। और इस बीच अगर किसी भी तरीके से रिसर्च एंड डेवलपमेंट में अगर पैसे जाने जाना कम हो जाता है तो चांसेस काफी होता है कि जो अचीवमेंट अब तक हो रखा है वहां से भी हम पीछे आ जाएं। और उसके बाद क्या है कि भारत एक डेमोक्रेटिक कंट्री है जहां पे हर पांच साल में चुनाव होता है, चांसेस होता है कि सरकार बदल जाए। तो जब सरकार बदल जाते हैं तो बहुत बार ऐसा भी होता है कि पॉलिटिकल कारणों से भी पिछले सरकार का जो अच्छा काम था या प्रोजेक्ट था उसको भी कितनी बार रोक दिया जाता है। तो उसके कारण क्या होता है कि जो भी हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट में जो भी हमारा अचीवमेंट था, भले हम क्यों ना फेल किए हों, वो भी अचीवमेंट हमारा समय के साथ पीछे हो जाता है और जो इमोशन होता है वो भी खत्म हो जाता है। आज की डेट में भारत लगभग कुछ 175 टाइप का एम्यूनिशंस का इस्तेमाल करता है और जो हमारा प्लान है वो ये है कि कम से कम 150 जो एम्यूनिशंस है उसको हम भारत में ही मैन्युफैक्चर करें। कितनी बार ऐसा होता है कि आपको इनिशियल डेज में सक्सेस नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी हमें उस प्रोजेक्ट को कंटिन्यू करते रहना चाहिए ताकि एक समय के बाद जो भी कमियां हैं वो कमियां खत्म हो जाए। उसके बाद अगर आप SIPRI का वेबसाइट पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि कौन से देश ने किस साल में कितना वेपन्स बेचा, किस तरीके से वो सारे देश वेपन्स बेच के कमा रहे हैं और कौन सा देश कितने वेपन्स को खरीदा और कौन-कौन सी कंपनी ने एनुअली कितने बिलियंस का हथियार बेचा। कहने का मतलब है कि ये एनुअल रिपोर्ट पब्लिश करता है, जिस रिपोर्ट को अगर आप पढ़ेंगे बहुत ही न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से तो आपको मालूम पड़ेगा, चाहे वो फ्रांस हो गया, चाहे वो यूएस हो गया, चाहे वो इसराइल हो गया, ये लोग कभी भी नहीं चाहेंगे कि दुनिया में वॉर रुके, क्योंकि इनका जो इकॉनमी और डोमिनेंस है दोनों defense sector होते हुए ही गुजरता है। उसके बाद अगर बात किया जाए तो लगभग इन बीते पांच सालों में भारत, सऊदी अरेबिया और कतर बढ़ चढ़कर वेपन्स खरीदा है। जहां पे अगर बात किया जाए तो सऊदी अरेबिया और कतर बहुत हद तक डिपेंडेंट है आपका यूएस के द्वारा भेजा गया वेपन्स के ऊपर। इसलिए भी अगर आप सऊदी अरेबिया और कतर का स्टेटमेंट देखेंगे यूएस या इसराइल को लेके तो ये बहुत ही सॉफ्ट या बहुत ही मॉडरेट स्टेटमेंट का इस्तेमाल करते हैं। वहीं पे अगर कल को ईरान अपने डिफेंस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाएगा तो इस तरीके से पब्लिकली बताया जाएगा जैसे कि ईरान ग्लोबल थ्रेट को बढ़ावा दे रहा है। भले हम फ्रांस से राफेल फाइटर जेट खरीद लें या यूएस से हम खरीद लें या किसी और देश से खरीद लें, हमारा कोशिश हर वक्त ये होना चाहिए कि जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है वो किसी भी तरीके से भारत में सेटअप हो, एटलीस्ट 50-50 के पार्टनरशिप पे, जहां पे इंडियन डिफेंस कंपनीज को ये मौका मिले कि इन सब बड़े-बड़े कंपनीज के साथ वो मिल बैठ के काम करें, ताकि जो भी एक्सपीरियंस है वो एक्सपीरियंस हमारे साथ भी शेयर हो। बहुत कम देश ऐसा करते हैं कि वो ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी करते हैं या वो अपने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को किसी दूसरे देश में सेटअप करते हैं। हालांकि फ्रांस इंटरेस्टेड है भारत के साथ अलग-अलग टाइप के वेपन्स को भारत में मैन्युफैक्चर करने के लिए, लेकिन कितनी बार क्या होता है कि वो महज अनाउंसमेंट कागजों तक ही सीमित रह जाता है, वो ग्राउंड में एग्जीक्यूट नहीं हो पाता है। अगेन उसके पीछे भी बहुत सारे कारण होते हैं। हो सकता है फ्रांस में सरकार बदल जाए या हो सकता है भारत में सरकार बदल जाए, तो जब तक एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होता है तब तक बहुत सारे प्रोजेक्ट पे जो काम होता है वो उस तरीके से नहीं हो पाता है जिस तरीके से होना चाहिए। तो अगर इस वीडियो को कंक्लूड किया जाए तो ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ा स्टेप है और बहुत ही बड़ा मोराल बूस्टर है। और अगर आप थोड़ा सा इतिहास की पन्ने को पलटेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि कम से कम अगर हम फिफ्टीन सिक्सटीन सेंचुरी का भी अगर हम एग्जाम्पल लेंगे तब तक भी भारत का जो इकॉनमी था वो एक एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इकॉनमी था और बहुत ही कम ऐसा सामान था जो भारत बाहर से भारत में इंपोर्ट करता था। तो ये सब बहुत अच्छे एग्जाम्पल होते हैं जिसको कि हम पढ़ के हम प्राउड फील कर सकते हैं और हम कोशिश कर सकते हैं कि मॉडर्न डे में हम अधिक से अधिक खुद के ऊपर डिपेंडेंट हो। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.